बंगी, बुद्ध, भगन, बुद्ध या भगवा या भववा या भगवान, बुद्ध या ततागर बुद्ध बहुत सारे नाम है हजारों से भी ज्यादा नाम है जो पहले से बोलते थे के एक हजार आर्ट नाम है एक हजार आर्ट से भी ज्यादा नाम है पूरा त्रिपिटिक देखेंगे तो उसमें बुद्ध के गुण वांचक हजारो नाम मिलते हैं कुछ नाम मैंने यहां बताया भी है कुछ अभी मैं आगे बताऊंगा भी तो यहां जो यह वीडियो है यह है डिप्रेसन के वारे में अफसाद के वारे में भगवान बुद्ध और डिप्रेसन बहुत सारे लोगों की डिमांड आई कि आप भगवान बुद्ध और डिप्रेसन के वारे में बताएं क्योंकि बहुत सारे लोग अफसाद से और डिप्रेसन से परिशान है और उस से ब्यादा जो बुरी बात है वो यह है कि लोगों ने डिप्रेशन दूर करने का अवसाद दूर करने का और ये जो मन मरा हुआ होता है इसका वैफसाय किया हुआ है और व्यापार किया हुआ है लोग इसकदर व्यापार कर रहे हैं कि तरह तरह के हजार तरह के उपाय बरा बरा के बेच रहे हैं उनकी वीडियो चल रही हैं, उनके सेंटर चल रहे हैं जहां वो कहते हैं कि हम डिप्रेशन दूर दूर करेंगे और उसमें लोग जाते हैं, मगर डिप्रेशन दूर नहीं होता, इस कारण से लोग जानने के लिए उत्सुख हैं कि भगवान बुद के समय में डिप्रेशन कैस सक रहे हैं क्योंकि उन्होंने तो सारा का सारा मन का विज्ञान ही यानि कि जो नाम है और जो रूप है या जो सौफ्ट्वेर है जैसे काम करता है वही सीखार वही लोगों को सिखाया और उन्होंने अपने जैसे हजारों डॉक्टर भी मन और चिकिसक पैदा किये जो पूरे जगे-जगे घुँम कर भारत में उस समय लोगों का उपचार करते थे। बहुत सारी कहानिया हैं जिसमें जैसे किसागौत्मी हैं। किसागौत्मी बुलकुल मेंटली टिश्टर्ब हो गई थी, पागल हो गई थी और बहुत जयादा जैसे पटाचारा है जिसका पूरा का पूरा परिवार जिसका मैं का बच्चे परिवार माता पिता भाई बैनी की दिन में समाप्त हो गए थे ऐसी बहुत सारी कहानिया हैं जिनमें उन्होंने मानसिक रूप से विछित्प लोगों को बुलकुल डेस्टॉय लोगों को ठीक किया और उनकी जीवन को सफल किया उससे यह जो मैं वीडियो आपको बना रहा हूँ यह वीडियो आप उनको भेजें जो डिप्रेशन से या अफसाद से परिशान है और जिनको बिचारों को यह भी नहीं पता कि उन्हें डिप्रेशन है या वो अफसाद में या बहुत ज़्यादा उनका मन विछित्प हो चुका ह डेमेज हो चुका है खराव हो चुका है उनको जरूर बेजें तीन बाते होती हैं जो मन से पता चलता है कि हम कब डिप्रेशन में और कब अफसाद में जा रहे हैं एक हमारा मन कहता है कि हमें कोई चीज चाहिए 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 और वो हमें ना मिले और वो हमारे मन में घि जाए उसकी एक फाइल बन जाए और वो बारवार बारवार रिपीट हो बारवार बारवार उसकी पुर्णा बरती हो बारवार वो आए मन में कि हमको ये चाहिए ये चाहिए वो कुछ भी हो सकता है चाहे कोई वस्तू है चाहे वो कोई जगे है या कोई जमीन है घूमना है फ कोई पैसा कोई धन कोई काम वासना में कोई नर कोई नारी कोई जो वासल है जिसमें तशना होती है कोई बच्चा उसका प्यार दुलार या कुछ करने की इक्षा जो या कोई नाम या प्रिसदी कुछ भी ऐसा हो सकता है जो आपको चाहिए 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 और वो आपको नह और ये या उसकी उमीदगी अगर उसकी उमीद ए और उसकी फैल बनी शुरू हो गई तो वो एक बहुत ज्यादा मन की एस्पेस को कि जो आपका मन है माइंड है उसकी सारी एनरजी को वो सक लेता है खीच लेता है दूसरा कारण है जब आपको नहीं चाहिए नहीं चाहिए नहीं चाहिए यानि कि आपको कोई वस्तू है कोई जगे है कोई स्थान है कोई भी कैसे चीज है जो मैंने अभी पहले बताई है अगर वो उनको नहीं चाहिए कोई व्यक्ति आपको अच्छा नहीं लगता वो नहीं आना या आपको कहीं कोई आपका कुछ ले जा रहा है वो अच्छा नहीं लगता या आपको कहीं भै लग रहा है वो अच्छा नहीं लगता या आपको कहीं भै लग रहा है वो अच्छा नहीं लगता यानि कोई भी मन में ऐसी स्थिति है जो आपको नहीं चाहिए और वो आपको मि या कम मिली है फिर जादा मिलने वाली है फिर वो जादा मिलने वाली है या मिल रही है ऐसी स्थिति में और तीसरी स्थिति है जब वो कभी चाहिए कभी नहीं चाहिए यानि कि कभी मन करे कि ये चाहिए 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 और कभी मन करे ये नहीं चाहिए नहीं चाहिए और वो कभी चाहिए कभी नहीं चाहिए उसको महो और मूरता बोलते है महो वो वाला सब्द नहीं है जो बच्चे से महोता है या मा से महोता है या किसी खाने से महोता है महो पाली का अंदर है महो मूरता इसको बोलते है कभी चाहिए कभी नहीं चाहिए तो तीन सब्त के तीन चीजों की वज़े से हमें अफसाद आता है डिप्रेशन आता है हमारा मन मर न शुरू हो जाता है हमारा जो मन है वो मिठ्तिक तरफ जाना शुरू होता है राज यानि चाहिए दो accessibility यानि कि नहीं चाहिए और कभी चाहिए कभी नहीं चाहिए यानि मोह मूरता की पूलीशन और श्टिति जब ये श्टिति बढ़ जाती है और इसकी फाइलने जदा बढ़ जाती है इसका रेपिटिस्न जदा होता है तो एक समय ऐसा आता है कि आपको, आपकी सोच में, आपके मन में इसके अलावब कोई बात ही नहीं आती, और जब इसके अलावब कोई बात नहीं आती, तब आपके सारे काम बंद हो जाते हैं, सारी फैने बंद हो जाती हैं, सारी चीजें खतम हो जाती हैं, फिर यही फैल खुलेगी, आपको या तो चाहिए चाहिए या नहीं चाहिए या कभी चाहिए कभी नहीं चाहिए इस इस्तिती को जनरल भासा में कहते बागल हो गया कहते इसका दिमाग खराब हो गया इसकी mental इस्तिती ठीक नहीं है इसका mental disorder हो गया यह depression में चला गया, यह अफसाथ में चला गया जब सारी फाइलें वो बंद कर देता है और सारा space mind का और सारा space आपकी memory का यही फाइल गहल लेती है और यह repeat होती है ठीक ऐसे repeat होती है जैसे आपके computer में कोई virus डाल दे और virus लगाता जतनी वार आप उसे delete करेंगे उतनी वार वो और बढ़ जाता है ऐसे virus के ही आए हैं कि एक file बनेगी आप जैसे उसको delete करेंगे, delete component दबाएंगे वो 10 file और तयार कर देगा 10 दबाएंगे तो वो 100 कर देगा 100 दबाएंगे तो 1000 कर देगे सारी file पर कबज़ा कर लेता है और कबज़ा करने के बाद में वो आपकी हर file को बंद कर देता है अब आपको ना तो भूक लगेगी आपको कितना ही स्वादिश्ट खाना आपके सामने रख दो आपका मन उसमें आ जाए, वो file नहीं खुलेगी जाए, वो मन में नहीं आरहा है मन में तो कबज़ा हो रहा है किसी और चीज़ का तो जो देखर horses है वो अच्छा नहीं लगेगा कोई गाना सुनेगे आप तो गाना अच्छा नहीं लगेगा कोई पिचर देख tapping है को पिचर चिने लगें और फिर वो आपकी death की file खोलता है क्योंकि जितने भी depression है या जितने भी negative energy है उनका ये काम है कि आपकी death की file को death की file almost जब पैदा होते हैं तब ही बनती है और वो खुली रहती है मगर वो activate नहीं हो पाती या उसकी activate की speed बहुत कम होती है मगर वो उसकी activation की speed को बढ़ा देता है और आपका सरी dkdkdk होता है अनन तो वो आपको बार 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 उकसाता है और वो ये कहता है कि आप अपनी death की file को तेजी से आगे बढ़ाओ और वो आप वही काम दना शुरू कर देते हैं जो आपका mind आपको कहता है कंट्रोल करता है कि आप इसको आगे बढ़ाएं आप इसको आगे बढ़ाएं आप इसको आगे बढ़ाएं और वो death की file कुरी रहती है जो उस समय सबसे ज़्यादा energy लेती है और सबसे ज़्यादा एंरजी के साथ वो आगे बढ़ती है इसलिए डिप्रेशन का जो सिकार व्यक्ति है उसको ये समझ में नहीं आता कि उसका मरने का मन क्यों कर रहा है वो क्यों मरना चाहता है उसको ये पता नहीं चल पाता है कि ये उसकी मरने की इक्षा आई कैसे क्योंकि human software के अंदर human के अंदर मरने की इक्षा नहीं आती एक 100 साल का 200 साल का विक्तिव जो जीवित होगा अगर आप उससे कहोगे कि बाबा क्या कश्ट है अमा क्या कश्ट है तो हो कहेंगे हाथ नहीं चलते呀阿k Hil ni चलते , आंके खराब होगे हीוצ सुना थीं देता नहीं है हम तो चले जाएं यहां से हम तो दुनिया ऋट जाएं हम तो मर जाएं तो जादा अच्छा होगा और जीसे आप उनसे काओगे कल आपका मरने का दिन है आप मरोगे तो केंगे नहीं हमें नहीं मनना भी तो हमें 100 साल जीना है यानि death की file को overcome करके आदमी हमेंसा जीवत रहना चायता है और वो अपनी death की file को हमेंसा बंद करके रखता दबागे है नहीं मननना है मगर depression में उल्टा हो जाता है यानि वो जो चाहिए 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 जो राग है और जो द्वेस है और जो मोम उड़ता है वो उसे जो जीवन की file है लाइफ की file है जिसमें आप जीना चायते हैं और जिस फाइल में ये सारे data होते हैं, code होते हैं, कि हमको हमेंसा जीना है, हमें मरना नहीं है, वो फाइल भी activate नहीं होती, इसलिए उस व्यक्ति को पता ही नहीं चलता, कि उसके मरने की इक्षा कैसे उत्पन हो गई, और जीने की इक्षा कैसे खतम हो गई, इसका बहुत लोगों ने वैपार बनाया हुआ है, सारी दुनिया में इसका वैपार है, जबकि पता ये किसी को नहीं है, बुद्ध के अलावा कोई नहीं जानता, कि डिप्रेशन की फाइल कैसे बनती है, कैसे खतम होती है, कैसे पर्मनेंट जाती है, कैसे इपाती है, सब लोग इसके सिंटम्स पर काम करते हैं, कहते हैं, अच्छा, आपको खराब लग रहा है, तो आपको इगाना सुन लीजिए, ऐसा कीजी, अपना मन पसंद गाना सुन लीजिए, कोई कहएगा कि एक काम करो, अपने दोस्तों से मिल लो, कोई कहएगा चलो पारटी में चलो, वहाँ गाना वाणा खाना दरो और पीनट थीक हो जाओगे, पचास तरगी बात है, कोई कहएगा कि पानी पी कोई कहएगा गाना काओ, कोई कहएगा जोड से चल लाओ, कोई कहएगा अपना मन पसंद गापड़ो, यह सारे symptomatic हैं छोटा सा इलाल है जब तक आप उसमें involved रहेंगे तब तक के लिए वो भी chance है अगर depression की file ज्यादा हावी होगी है ज्यादा और इस पेस नहीं है तो फिर आपका किसी party में मन नहीं लगेगा वो आपकी सांसों को देर देर तोड़ेगा depression की file जब बंद हो जाती है तो आपको सांस लेने में भी दिकता नहीं सुझाती है आपको बार बार ऐसा लगए कि जैसे आपको सांस नहीं आ रही है हकीकत में होता यह है कि depression की file इतनी बड़ी और हैवी हो जाती है कि वो पूरे brain पे कबज़ा कर लेती है और brain को उस समय ज़्यादा oxygen की आउसकता चाहिए तो आपको उस समय ज़्यादा oxygen की आउसकता होती है तो ज़्यादा oxygen की लिए ज़्यादा blood की आउसकता होती है तो blood के लिए heart pump करेगा तो ऐसा लगता है कि जैसे हमारा heart fail होने जा रहा है हमें बेचाणी हो रही है और हम उस समय बहुत परिशान हो जाता है सांस नहीं टोटते क्योंकि सांस टोटने का मैकनिस्म बोड़िके अंदर नहीं होता अपने आप सांस नहीं टूटे Walking मगर आपको परिशानी बेचानी होगी आप लगातार पानी पेंगे, पानी पेंगे, पानी पेंगे, बार बार आपका होट सूख जाएगा, बार बार आपका मूँ सूख जाएगा, बार बार आपको ऐसा लगेगा जैसे आपकी बोडी गरम हो रही है, बार बार ऐसा लगेगा जैसे हाथ परों में अदम नहीं है, तो कि सारी एनरजी तो brain में जा रही है, सारी एनरजी जो आपका प्रोसेसर है उसमें जा रही है, mind में पूरा कपजा किया हुआ है, brain को काम पे लगाया हुआ है, और हाथ पर ठंडे रहेंगे, यह depression का एक होता है, depression में बहुत सारे symptom आते हैं, कि यह वार depression में उगर भी हो जात जिसमें वो involved हो जाए, और उसका mind involved हो जाए, मगर यह बहुत छोटे period के लिए रहेगा और आपका नुकसान हो जाएगा, कई बार depression में आदमी अपने आपको छती भी पहुचा लेता है, वो ज़्यादा कहता है, कि मेरे साथ यह क्या हो रहा है, मैं समझ भी पारा, तो अपन तो उसकी feelings आती है, वेदनाय आती है, समवेदनाय आती है, उसकी तरंगे आती है, उसकी waves आती है, वहाँ ऐसा लगता है, कि पेट में कुछ एंठा, मरोडा सा, कुछ टुष्ट सा हो रहा है, और वो टुष्ट से पता चलता है, कि आपका depression किस quality का कितना बड़ा कैसा है, depression में आप सोने की कोशिस भी करेंगे, तो नीद नहीं आएगी, जागने की कोशिस करेंगे, तो आप जाग नहीं पाएंगे, क्योंकि आपकी नीद वाली फाइल और जागने वाली फाइल सब overpower हो चुकी है, सारी सारी control में जा चुकी है, depression का cycle 8 में होता है, यानि कि वो बार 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 रिपीट होता है, उसे में घूंता रहता है, उसे निकलने का रास्ता अमूमन किसी के पास होता नहीं है, और depression को जब तक आप सुईकार नहीं करेंगे, जब तक आप accept नहीं करेंगे, कि मुझे depression है, अफसाद है, या मैं फच चुका हूँ, तब तक आप उससे लड़ भी नहीं सकते, क्योंकि आप उसे मानेंगे नहीं और वो अपना काम करेगा, तो उसकी तो जीत हो जाएगी, कि वो लगाता लगाता बढ़ता रहे कर आप उसको मानें रहें, जब मानेंगे नहीं तो उसका इलाज भी होना मुश्किल है, तो बहुत सारे आप लोगों से पूछेंगे, इसला रिलेक्स मिलता है, आराम मिलता है, तो आप 24 गниक्ड नीन रहेंगे, आप एलर्रट नहीं रहेंगे, यह डिप्रेषण की दवाइयां होती है, जो आपको, आपके सॉफ़एर की स्पीड को कम कर देती है, और आपको रिलेक्स देती है, आपकी मसल्स को रिलेक्स दे हैं या जितनी बताते हैं वो सब सिंटोमेटिक हैं सब अपना दुकान चलाते हैं किसी के पास पर्मानेंट इलाज इसका नहीं है सवाए बुद्ध को छोड़ कर अब बुद्ध को छोड़ कर कैसे है क्योंकि अगर आपको ये पता चल गया सबसे पहले तो आपको आइडेंटिफाई होना चाहिए कि आपको डिप्रेशन का साइकल आ गया है डिप्रेशन का साइकल आमोगमन आदमी सोचता है कि अरे मुझे भूक नहीं लग रही है तो डाक्टर को दिखाएगा कोई कारण होगा अरे मुझे नीद नहीं आ रही है तो कोई कारण होगा अरे मेरा किसी का कोई काम करना है का मन ने कर रहा है तो कोई कारण होगा वो ऐसे कारणों में जाते हैं डिप्रेशन के डाक्टर के पास नहीं जाते जो अच्छी तरह से उसको देख ले जब आपको यह analysis हो जाए या आपको swim ने अगर यह पता चल जाए कि आपके साथ जो हो रहा है बाकी से फिट है सिर्फ depression है आपका मन फस चुगा है तो आपको विपस्ना जाना होगा विपस्ना वो टेक्निक है जो depression को जड़ से खतन कर देती है और आप depression को जैसे आते हुए अगर जानकार हैं समझदार हैं देख सकते हैं तो depression भी जाते हुए दिखाई देता है depression धीरे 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 करके किसी का चौते दिन किसी का पांचवे दिन किसी का छटे दिन किसी का साथवे दिन और दसमें दिन तक तो सबका डिप्रेसन दूर हो ही जाता है अगर वहाँ जैसे बताते हैं उस टेक्निक के साब से आप विपसना करते हैं साधना करते हैं गुद्ध ने जो repetition of file है उस repetition of file को बिलकुल नहीं छिड़ा उन्होंने उसको बिलकुल सांत कर दिया और विपसना साधना के थ्रो एक दूसरे काम में लगाया जिसे दूसरे काम में repetition नहीं होता बलकर removal of files होता है यानि जो file बनी है वो direct remove होनी शुरू हो जाती है उनको stop नहीं करते नहीं उसमें energy लगाते उनको उस विपसना की technique से वो delete होनी शुरू हो जाती है और वो file जैसे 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 डिलीट होती है ठीक ऐसे होती है जैसे किसी folder के अंदर 1000 file है तो जैसे जैसे विपसना करते जाते हैं और जितनी अच्छी विपसना करते जाते हैं अच्छी से मतलब है कि जो instructions दी गई है उनको follow करते जाते है आप instructions follow कीजी 100% तो आपकी विपसना साधना बढ़िया होगी तो file है removal और delete होती है पर्मनेंट वो बहुत तेजी से हो जाती है और एक समय आता है कि जब उनकी speed बहुत बढ़ जाती है और वो सारी सारी foltery और foltery गाया हो जाता है उसका तो तो आप positive energy में आ जाते हैं इस बात को आपको यकीन करना पड़ेगा क्योंकि depression का cycle मेरे उपर आया था और जब depression का cycle मेरे उपर आया था तो मैंने उस cycle को आते हुए देखा बड़ा खतनाक होता है death की file खोल दी उसने मेरे चेहरे का रंग बगार दिया मेरा उसने weight खतम कर दिया दो तीन चीज़े आपास में मिल गई एक राग वाली और एक दूएस वाली और एक मोमोड़ता वाली उन सब ने मिलक अटेक किया सारा mind मेरा कबजे में कर लिया एक-एक स्थती मैंने देखी एक-एक चीज मैंने देखी फिर मैंने टीचर से कहा कि मुझे विपस्तना का sheet चाहिए क्योंकि मैं पहले से विपस्तना करने वाला हूँ तो मैं जानता था कि ये unlock वहीं होगा और वहीं delete होगा और वहीं remove होगा दवाईयों सब यह होता नहीं क्योंकि ये psycho-somatic है इसकी कोई दवाई नहीं होती ये आता भी बिना दवाई के है और जाता भी बिना दवाई के है डिप्रेसन कभी भी किसी चीज के खाने से या पीने से या सरी ख़राब करिस नहीं आता मन से आता है मन में जो situation पैदा होती है उनसे आता है तो जाएगा भी मन से ही, दवाई से नहीं जा जा सकता क्योंकि किसी खराब खाने से आया नहीं किसी दवाई खाने से आया नहीं तो आया कैसे? मन से आया है तो जाएगा कैसे? मन से ही जाएगा यानि उसको आते जाते आप महसूस तो कर सकते हो मगर वो कहीं हवा में दिखाई नहीं देता तो मैंने उसको जाते हुए देखा साथ वे दिन तक 90% डिप्रेशन मेरा खतम हो गया और जब मैं वहाँ से आया तो almost बल्गूर ठीक ता फिर मेरी हेल्थ ठीक हो गई यह मैं आपको जो दो फोटो दिखा रहा हूँ आप देखिए कि यह मेरे डिप्रेशन के समय के फोटो है जब मैं डिप्रेशन में था और अब मैं आपके सामने बैठके आपको मोटिवेट कर रहा हूँ और डिप्रेशन के बारे में बता रहा हूँ मेरे घर में 17 डॉक्टर हैं और बहुत अच्छे डॉक्टर है इतने काबिल डॉक्टर हैं, प्रॉफिसर भी है और उन सबसे मेरी बात होती है तो कि हम डॉक्टर का उनका पेसा है मगर मेरे साथ पेसा नहीं है, मैं तो उनका भाई हूँ तो हम clear बात करते हैं कहते हैं कि डिप्रेशन का कोई इलाज और कोई दवाई दुनिया में है ही नहीं सिंटोमेटिक दवाई है सिंटोमेटिक इलाज करते हैं जो भगवान बुद्ध ने डिप्रेशन का इलाज दिया उससे बहतर को इलाज नहीं है लोग उसे इलाज को अपने नाम से कहीं बेचें, अलग बात है मगर जो अनो नदिया व्यपस्टा में वही है एक बात हमेंसा ध्यान रखिए भगवान बुद्ध यानि जो बुद्ध होते हैं जो बुद्ध बनते हैं, जो बुद्धी प्राप करते हैं पास में ताकत आती है, वो अपनी death की file को hold कर लेते हैं, यानि कि एक्छा मिर्तु में आ जाते हैं, बुद्ध हम ऐसा एक्छा मिर्तु धारी होते हैं, यानि उनकी wish होती है death पर, death उनके control में होती है, जब वो चाहेंगे तब उन्हें death होगी, तब उनका सरीर बंद होगा, बुद्ध बोधी पर आप करते हैं, और अरत में ये बात काफियत तक आ जाती है, बुद्ध में तो होती है, तो इक्छा मिर्तु उन्होंने चार मेने पहले का था, कि अब मैं वैसा कूर्णमा को अपना सरीर छोड़ दूँगा, और वैसा कूर्णमा की रात के अंती बहर म उनको फिर डिलीशन किया, उनका एडीशन किया, उनका सब्टेक्सन किया, वो सब कर सकते थे, उन्होंने अपना जो सौफ्टर था उसको तरिफाई किया, सारी जितनी भी उसमें वायरस से वो निकाल दिये, इसलिए वो सुद्ध हो गए और प्यौर होगे और प्यौर होग वहाँ फिर ही है, आप जाएए, दस दिल लगा के आएए, बहुत सिंपल छोटी-छोटी एकस्साइज हैं, आपका डिप्रेशन अगर ना चला जाए, अगर आपने ठीक किया है, तो आप यह मान लेना कि आपने जीवन में वो विध्या जो हजार लोगों ने चेक की और हज अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है, या बाकी वीडियो अच्छी लगी है, और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए, या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए, या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए, या प्रिंट मे किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे चला सकते है अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संधं शर नं करचा नं तं शर नं करचा नं धमं शरनं गच्छा में संगं शरनं गच्छा में बुतं शरनं बुतं शरनं गच्छा में